आज आपको मेरे पीछे यहाँ पर दो बेस नजर आ रहे हैं। आपको बेस का साइज मालूम है? ये आपके जो मैंने बेस रखे हुए हैं डबल 18 इंची के बेस रखे हुए हैं। आप ये जानते हैं कि इसके अंदर कौन सा वाला स्पीकर लगाया जाए जिससे कि हैवी और हाई बेस निकलकर सामने आएगा, जो कि सुनाई देने में ज़बरदस्त होगा। ज़्यादातर डीजे वालों का कहना है कि 5 इंची के अंदर 2000 वाट का या फिर 1800 वाट का स्पीकर बहुत हैवी बेस देता है। फिर भी मेरे कुछ भाई बेस के लिए परेशान हैं। उनकी परेशानी क्या है, बेस यहाँ पर तो बहुत ज़बरदस्त दे रहा है, वाइब्रेशन भी दे रहा है, पंच भी दे रहा है, मगर यही वाइब्रेशन और पंच थोड़ी सी दूर जाके ख़त्म हो जाता है। आज इन सभी बातों का बिल्कुल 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 सही तरीके से मैं अंत कर देने वाला हूँ। मैं आज एक ऐसा स्पीकर लेकर आया हूँ आपके सामने जो कि काफ़ी हैवी ज़बरदस्त बेस देगा, जितना यहाँ देगा उतना ही वहाँ देगा। तो आइए चलिए दोस्तों, चलते हैं, चल के पूरा वीडियो देखिएगा। और हाँ, अभी आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं और ये लाल वाला बटन आपने नहीं दबाया है तो इसको दबा दीजिएगा। समझ गए ना? समझ गए? ठीक है। नमस्कार दोस्तों, Delhi Vlogs में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। मैं स्पीकर आपको दिखा चुका हूँ। स्पीकर ये रखा आपके सामने, मॉडल आपके सामने है, आप पहचानते हैं स्पीकर कौन सा है, अच्छी तरीके से पहचान लीजिए। इस स्पीकर का बॉक्स भी मैं दिखाऊंगा, इसके बारे में सारी चीज़ें बताऊंगा, आपकी सारी परेशानियां खत्म कर दूंगा। आज का जो हमारा वीडियो है वो बेस को बिल्कुल इस तरीके से आपको समझा देगा कि आपको कोई भी परेशानी नहीं रहेगी। अगर आप अपने बेस से खुश हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इस वीडियो को एज ए इंटरटेनमेंट लीजिए, मगर आपका बेस आपको दुखी कर रहा है तो आज के वीडियो में मैं आपका वो दुख बिल्कुल इस तरीके से निकाल दूंगा जैसे कि आपके पैर में चुभा हुआ कांटा। तो मैं आज आपका जो बेस का दुख है वो बिल्कुल निकाल देने वाला हूं। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि यहाँ पर 18 इंची के बेस के अंदर हम कौन सा वाला स्पीकर यूज़ करने वाले हैं। मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ ये स्पीकर। अब एक बात निकल कर सामने आती है कि ये वाला जो स्पीकर है ये किस मॉडल का है, ये किस कंपनी का है, तो हम इसी बात पर बात करेंगे। दोस्तों यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि जो हमारा 2000 वाट का स्पीकर है उसमें दो स्पाइडर आते हैं। यहाँ मैं आपको तीन स्पाइडर वाला स्पीकर दिखाने जा रहा हूँ जो कि ये है। जब मैंने आपसे कहा कि 5 इंची वॉइस कॉइल आपके काम नहीं आ रहा है, आप उससे दुखी हैं, तो इसके अंदर कितने इंची वॉइस कॉइल लगी हुई है ये जानना आपके लिए काफ़ी ज़रूरी है। इसके अंदर साढ़े चार इंची की वॉइस कॉइल लगी है। साढ़े चार इंची की वॉइस कॉइल आपको कितना फ़ायदा देती है, क्यों 5 इंची की वॉइस कॉइल इतना फ़ायदा नहीं देती है, मैं ये बात आपको डिटेल से बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आप इस स्पीकर का ओवरव्यू देख लीजिए, इस स्पीकर को अच्छी तरीके से निहार लीजिए, देखिए कि इस स्पीकर के अंदर आपको क्या-क्या देखने के लिए मिलता है और जो चीज़ आप नहीं देख पाएंगे उसकी डिटेलिंग मैं आपको वर्बली दूंगा। दोस्तों जैसा कि मैंने आपसे कहा था, जो भाई अपने बेस से खुश हैं उनको कुछ भी अपने बेसों में फेरबदल करने की ज़रूरत नहीं है। मगर जो भाई अपने बेस के साथ ना खुश हैं, उनको लगता है प्रोग्राम के अंदर उनका बेस पास में तो खड़ी हुई जनता को खुश कर रहा है, लेकिन जो लोग थोड़ी दूरी पर खड़े हुए हैं उन तक बेस ढंग से नहीं पहुंच पा रहा है या फिर वो खुश नहीं है, ऐसा मैंने कहा था। उसका कारण मैं आपको अब बता देता हूँ। जो हमारा वॉइस कॉइल जितना बड़ा होता जाता है उसकी थ्रो उतनी कम होती जाती है। पास में उसकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रहती है, मगर जब वो थोड़ी सी दूरी पर अपने बेस का कमाल दिखाना चाहे तो वहाँ पर वो फेल हो जाता है। तो ये स्पीकर साढ़े चार इंची वॉइस कॉइल का है, इसकी बेस की थ्रो आपको मिलेगी। जो इसका बेस है इतना ही यहाँ पड़ेगा और यहाँ से आगे जाकर भी उतने ही ज़बरदस्त तरीके से पड़ेगा, सीधा छाती पे पड़ेगा और ठोक देगा। दोस्तों अब हम लोग आते हैं इस वाले स्पीकर के पर्टिकुलर जो हमारे पास स्पीकर रखा है इसकी डिटेलिंग के ऊपर। मैं आपको पहले इसकी खूबी बता चुका हूं, अब मैं इसकी डिटेलिंग बताऊंगा। यहाँ पर मैं किसी भी कंपनी का प्रचार करने के मकसद से नहीं आया हूँ, पहली बात मैं खुलासा कर देता हूँ। दूसरी बात, जो स्पीकर आपको पसंद हो बिल्कुल वो स्पीकर यूज़ कीजिएगा, मगर उसकी परफॉर्मेंस अच्छी होनी चाहिए। अगर मैं यहाँ पर जोर देके दबाव देके इस वाले स्पीकर की परफॉर्मेंस आपको बता रहा हूँ तो उसके पीछे कारण है। कारण क्या है कि जहाँ पर मेरे द्वारा भेजे गए बेस हैं उनकी परफॉर्मेंस चीख चीख के कह रही कि भैया हाँ, जो माल आपने मुझे भेजा है वो ज़बरदस्त है। अगर आपको यकीन ना हो तो इससे पीछे वाली वीडियो को देखिएगा, उसमें कुछ कमेंट्स हैं मैंने जो पढ़े थे। अभी हाल ही में जो सेटअप भेजे थे उन भाइयों ने परफॉर्मेंस दी। मैं बात करता हूँ फैक्ट्स की। समीम महाराज वाले भाई को जो सेटअप गया था उनका कमेंट आया हुआ है पिछले वाले वीडियो के अंदर। मैं उसकी कटिंग चाहता तो यहाँ लगा देता, मगर मेरा इरादा बिल्कुल भी किसी तरीके का प्रचार करने का नहीं है। जिन भाइयों को शक हो वो पीछे वाले वीडियो में जाके देख सकते हैं। बाकी मेरे सारे प्यारे मेरे भाई लाडले हैं, उन्हें पता है कि उनका भाई जो बोलेगा वो सही बोलेगा। अब बात करते हैं इस वाले स्पीकर के फैक्ट की। तो दोस्तों यहाँ पर इसकी चेसी जो है डाई कास्ट एल्युमिनियम की चेसी आ जाती है। यहाँ पर बात करें इसकी मैग्नेट की, 220 और 30 हाइट की इसकी मैग्नेट है दोस्तों। दोस्तों जो इसके ऊपर प्लेट लगी हुई है, अगर इसको टेक्निकल भाषा में कहा जाए टीओ कहा जाता है। टीओ के ऊपर जो डिज़ाइन दिया हुआ पर्टिकुलर, अगर डिज़ाइन देखोगे तो ये काफ़ी स्टार कटिंग का डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है, मगर हमें इसकी खूबसूरती से ज़्यादा इसके अंदर दिए गए होल से काम है। ये होल्स इसको एयर वेंटिलेशन देते हैं, जिससे कि इसकी जो अंदर वॉइस कॉइल है वहाँ पर वैक्यूम नहीं बनता, जिसके कारण कि अंदर जो इसकी वॉइस कॉइल है वो हीट नहीं होती, गर्म होकर झड़ती नहीं है, जल्दी से ख़राब नहीं होती और आपका स्पीकर काफ़ी टाइम तक चलता है। दोस्तों देखा जाए तो यहाँ पर आपके डस्ट से बचाने के लिए इसको ब्लॉकेज दी हुई है। दोस्तों आपकी सहूलियत के लिए मैं जो स्पीकर यूज़ कर रहा हूँ उसकी कंपनी का नाम आपको बता देता हूँ।
ऑडियो एक्स स्पीकर को यूज़ किया जा रहा है बेस के अंदर। और यहाँ पर इसकी ओरिजिनलिटी की पहचान आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर थ्री होलोग्राम दिया हुआ है, जो कि आपको पहचानने में काफ़ी आसान रहेगा। यहाँ पर आपको पुश बैक टर्मिनल दिए हुए हैं, अगर आप इनको दबाएंगे, पुश करेंगे तो इनकी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस है। दोस्तों यहाँ पर पुश बैक टर्मिनल दिए हुए हैं जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी की। दोस्तों जब हम इसकी कनेक्शन वायर देखते हैं जो कि स्पीकर पे अंदर कनेक्ट होती है, ये पूरी की पूरी कॉपर वायर है, फुल स्लिप कॉपर वायर है दोस्तों। ना हीट होगी, ना गर्म होगी, ना जलेगी, ना झड़ेगी, आपको काफ़ी फ़ायदा मिलने वाला है। दोस्तों अगर इसकी कॉन की बात की जाए तो ये ब्लैक ऑयल कोटेड कॉन है दोस्तों। बहुत से भाई इसको वाटरप्रूफ भी बोल सकते हैं, मगर ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी की कॉन होती है। अगर आपको ये मिलती है तो आप इसे यूज़ कीजिए, आपके स्पीकर ख़राब हो जाते हैं जब भी आप इस कॉर्न को यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी परफेक्ट आपको बेस देती है। दोस्तों जो मैंने आपको बताया ब्लैक ऑयल कोटेड जो हमारा कॉर्न है, इसका एक बहुत बेहतरीन फ़ायदा है, मॉइस्चर से आपका स्पीकर बचाता है। कई बार क्या होता है, बारिश पड़ी, मॉइस्चर स्पीकर पर आ गया, स्पीकर आपका ख़राब हो जाता है, लूज़ हो जाता है। मगर जब ये ब्लैक ऑयल होता है कोटेड, तो आपके स्पीकर पर मॉइस्चर नहीं आएगा, आपका स्पीकर लूज नहीं पड़ेगा, स्पीकर का पंच जैसा पहले था वैसा ही आपको बाद में मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों अगर आप यहाँ पर देखेंगे गैस किट इसकी काफ़ी मजबूत है, क्योंकि जब इसका पर्दा ऊपर आता है और नीचे जाता है तो उसमें ये निकलनी नहीं चाहिए। दोस्तों यहाँ पर अगर पैरी देखी जाए तो ये थ्री लेयर पैरी है। थ्री लेयर पैरी से क्या फ़ायदा मिलता है, जब हमारा पर्दा जंप करता है तो उसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है ना वो कंट्रोल रहती है। अगर हैवी वाली जंप आती है ना, जब भी वो उसको ऑब्जर्व कर लेता है, काफ़ी अच्छी आपको बेस थ्रो में मिलने वाली है। जैसा कि दोस्तों मैंने आपसे कहा था, पाँच इंची वॉइस कॉइल के अंदर 2000 वॉट या 1800 वॉट जो स्पीकर होता है उसके अंदर दो आपकी स्पाइडर होती है, मगर यहाँ पर आपको तीन स्पाइडर मिलेंगी। मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, एक स्पाइडर दोस्तों ये रही और दो स्पाइडर इसके नीचे लगी हुई है जो कि इसकी वॉइस कॉइल को होल्ड करती है। ये हम लोगों ने खोलकर अच्छी तरीके से देखा है। अगर आप इस स्पीकर को यूज़ करते हैं और भगवान ना करे कि आपका स्पीकर भविष्य के अंदर कभी ख़राब हो, कटिंग करके आप देखिएगा इसमें आपको तीन स्पाइडर मिलने वाली हैं। दोस्तों अगर इस मॉडल की बात की जाए, मॉडल है we to, size की बात की जाए अट्ठाईस इंची साइज है। वोल्टेज की बात की जाए दोस्तों साढ़े चार इंची वॉइस कॉइल के अंदर 1500 वॉट आपको ये आरएमएस पावर देता है, वो भी फुल फुल। यहाँ दोस्तों मेरी पूरी की पूरी उम्मीद थी कि आज की वीडियो के अंदर मैं इस स्पीकर को इन वाली कैबिनेट के अंदर फिट करके और टेस्ट करके आपको दिखाऊं, मगर वक्त मुझे इस बात की इजाज़त नहीं देता है। मैं इस वाली कैबिनेट को आपको टेस्टिंग जरूर देके जाऊंगा, वीडियो पूरी की पूरी आएगी। आप जैसा साथ था वैसा साथ बनाए रखें, पूरी मेहनत मैं कर रहा हूं और मेरे भाई मेरे सपोर्ट करें, जिसका मैं दोनों हाथों से जोड़कर अभिनंदन करता हूं अपने भाइयों का। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि मेरी उम्मीद थी कि इस वाली वीडियो के अंदर मैं इसको फिट कर दूं और टेस्ट करके आपको दिखाऊं, तो मैं वो नहीं कर पाया, मगर मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर इस वाले स्पीकर को फिटिंग आपको दिखाऊंगा, चार स्पीकर दो कैबिनेट के अंदर फिट करके दिखाऊंगा, टेस्टिंग दिखाऊंगा और धुआं ठाके मानेंगे। तो दोस्तों हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, Delhi Vlogs के साथ रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। और कल फिर मिलेंगे।